बिहार में सत्ताधारी महागठबंधन के प्रमुख घटक दलों जदयू और राजद के नेताओं के बीच जवानी जंग सामने आने लगी है। इतना ही नहीं, एक दूसरे पर अब आरोप और प्रत्यारोप से फजीहत के बाद राजद डैमेज कंट्रोल में जुट गई है। राजद ने पार्टी नेता और सांसद Taslimuddin को उनके आपत्तिजनक बयानों के लिए Notice थमा दिया है। बता दें कि Taslimuddin बीते दो दिनों से लगातार कानूनी व्यवस्था के मुद्दे पर नीतीश कुमार को घेरते हुए सरकार के विरोध में बयान दे रहे थे। राजद की ओर से जारी इस Notice में कहा गया है कि Taslimuddin के बयानों से विपक्षी दल भाजपा को लाभ पहुँचा है। इससे महागठबंधन की सरकार को क्षति हुई है और पार्टी को भी असहज स्थितियों का सामना करना पड़ा है। पार्टी ने Taslimuddin से पंद्रह दिनों के भीतर इसका जवाब मांगा है। ब्यूरो रिपोर्ट, पत्रिका टीवी।